Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 7th of April 2021. तो गाइज आज है तारीख 7 अप्रैल 2021 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को एक कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोग को ये चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोग को इस तरीके से यह चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, मतलब कि वो इसी चैनल का लिंक है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे द हिंदू न्यूज़पेपर मिलता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिलता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिलते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है ऑस्ट्रिया को। ऑस्ट्रेलिया कहाँ पर है, सॉरी ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ये ऑस्ट्रिया है। कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना, और इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है। नीचे फिर कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे आप लोग इसको लंबे समय तक याद रखने वाले हो। आज का सबसे पहला आर्टिकल ये वाला है, कुछ खास नहीं है। यहाँ पे बात करी गई है दिल्ली गवर्नमेंट ने नाइट कर्फ्यू डिक्लेयर कर दिया है, लगभग 30 अप्रैल तक नाइट कर्फ्यू लगवाया जाएगा और आपके पास अब यहाँ पर रिस्ट्रिक्शंस लग जाएंगे। रात के 10 बजे से सुबह 5 बजे तक ये कर्फ्यू लगा रहेगा और जो है कुछ इमरजेंसी सर्विसेज वगैरह हैं उनको अलग रखा गया है, इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। क्यों ये सब क्यों हो रहा है, क्योंकि आपको मालूम है डेली बेसिस पे जो कोविड के केसेस है लगातार बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं और अगर हम बात करें पिछले एक दो दिन से तो 1 लाख प्लस केसेस डेली बेसिस पर हम लोग देख रहे हैं। ओके, एक छोटा सा अपडेट था, I hope आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा। नाउ उसके बाद एक नेक्स्ट आर्टिकल आता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, सभी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जो जस्टिस रमन है ये हमारे नेक्स्ट सीजेआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनने वाले हैं। फिलहाल यहाँ पे जो हमारे प्रेसिडेंट हैं रामनाथ कोविंद जी, इन्होंने ट्यूसडे में यानी कल के दिन अपॉइंट कर लिया है जस्टिस एन वी रमन को, जिनका आप लोग यहाँ पे पिक्चर देख रहे हो, as a forty eighth chief justice. ये हमारे forty eighth chief justice of India होंगे, आपको ध्यान रखना है। फोर्टी सेवेंथ कौन से हैं, वो हैं एस ए बॉबडे साहब, ठीक है। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जो ट्वेंटी फोर अप्रैल से जो है वर्किंग में आने वाले हैं। कौन अपॉइंट करता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को, उन्होंने वो है प्रेसिडेंट, ठीक है, प्रेसिडेंट ने अपॉइंट किया है। ओके, I hope आप लोग को ये क्लियर हुआ है, इसके बारे में ध्यान रखना। इसके बारे में हम काफ़ी आर्टिकल्स ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं किस तरीके से चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपॉइंट किया जाता है, ठीक है। सबसे मेन चीज़ देखी जाती है कि सीनियरिटी देखने को मिलती है, ठीक है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट में कौन सीनियर जज है एकदम, उसको सबसे पहले देखा जाता है। और दूसरा पॉइंट ये देखा जाता है कि जो करंट सी जे आई हैं, यानी कि जैसे कि आज के टाइम पर जो है बॉबडे साहब हैं तो वो किसको रिकमेंड करते हैं, ठीक है, उनका रिकमेंडेशन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो करंट सीजेआई का भी रिकमेंडेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है अगर हम किसी सीजेआई को चूज़ करते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को चूज़ करते हैं तो। ओके, आपको इनका नाम ध्यान रखना है। नेक्स्ट आर्टिकल आता है यहाँ पर ये वाला। आ, कल हमने डिस्कस किया था, देखो रशिया के फॉरेन मिनिस्टर और हमारे भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर। रशिया के फॉरेन मिनिस्टर कौन है? सर्जी लेवरोव, जिनकी आप पिक्चर देख रहे हो, और हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब। इन दोनों की आपस के बीच में बातचीत हुई है। मैंने कल बताया था कि हाँ कल बातचीत होनी है, तो कल इन्होंने बातचीत करी है। किस मुद्दे पे बातचीत हुई है? अफगानिस्तान के ऊपर। अब यहाँ पे ये बोला गया है कि देखो अफगानिस्तान आज के टाइम पर अपनी शांति बनाने की कोशिश कर रहा है। एक छोटा सा आइडिया देता हूँ क्या चल रहा है अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान में एक तरफ अफगानिस्तान गवर्नमेंट है, दूसरी तरफ है तालिबान मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन। दोनों के बीच में ये डिस्प्यूट चलता रहता है। तालिबान ऑर्गेनाइजेशन चाहती है कि यहाँ पर इनका रूल होना चाहिए, इनके हिसाब से चीज़ें चलनी चाहिए। अफगानिस्तान गवर्नमेंट चाहती है कि इनके हिसाब से रूल होना चाहिए, ये रूल करेंगे अफगानिस्तान के ऊपर। इसी बीच में ये आपस में कह सकते हो कि काफ़ी लोगों की डेथ भी हो जाती है। अफगानिस्तान के जो जवान हैं वो काफ़ी मर जाते हैं, ठीक है, इसी चक्कर में ऐसी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है। नाउ अब यहाँ पर क्या सोल्यूशन निकाला गया है कि तालिबान के साथ मिलकर जो है यहाँ शांति मनाएंगे, ठीक है, ये सब बातचीत करी गई है। लेकिन यहाँ पर जो कल बात हुई है इंडिया में, किन के द्वारा, जो दोनों ये फॉरेन मिनिस्टर हैं इनके द्वारा, यहाँ पे ये बोला गया कि जो अफ़गानिस्तान है वो चलो ये काम तो कर रहा है, यहाँ पे शांति बनाने की कोशिश तो कर रहा है, लेकिन उसको अभी यहाँ पर सारी जितने भी पॉलिटिकल, एथनिक, रिलीजियस ग्रुप्स हैं सबको साथ में लेकर चलना पड़ेगा। अगर ये सबको साथ में लेकर नहीं चलेंगे तो फिर से अगेन दूसरी प्रॉब्लम निकल कर आएगी, ठीक है। तो बाकी बचे कुछ लोगों को भी सबको साथ में लेकर चलना पड़ेगा। अगर यहाँ पर साथ में नहीं चलेंगे तो जो सॉल्यूशन है ये टिकाऊ नहीं होने वाला, इनके द्वारा ये बोला गया है। दूसरी तरफ ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, इसको तो हमने समझ लिया क्या चल रहा है। ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, यहाँ पे क्या है, ट्यूसडे में बात करी गई है। देखो हम लोग क्या कर रहे हैं, रशियन से S four hundred missile defence system लेते हैं, ठीक है, रशिया से। नाउ अब यहाँ पे देखो यूएस जो है ना, उसके रिलेशंस आज के टाइम पर रशिया के साथ अच्छे नहीं हैं, ठीक है। तो क्या है बेसिकली हम लोग इसके ऊपर भी ये लोग चर्चा कर चुके हैं कि जो हम लोग अभी परचेज़ करते हैं रशियन मिसाइल, और ये रशियन मिसाइल हमारे पास आने वाले भी है। अब क्या होगा कि इससे जो है डर ये है कि यूएस अपना सैंक्शंस लगा सकता है। ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि यूएस की जो रिलेशन है आज के टाइम पर रशिया के साथ वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, और हम लोग अपनी रशिया से अगर डिफेंस इक्विपमेंट खरीदेंगे तो यूएस क्या कर सकता है, हमारे ऊपर भी सैंक्शंस लगा सकता है, ठीक है। इस तरह की यहाँ पर बातें करी गई हैं। I hope आप लोगों को क्लियर हुआ है। दो टॉपिक बेसिकली उठाए गए हैं, एक S four hundred missile defence system को, दूसरा टॉपिक उठाया गया है अफगानिस्तान गवर्नमेंट को, दोनों के द्वारा। ओके, और उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल ये वाला। यहाँ पे क्या बातचीत करी जा रही है, सीवीसी, जिसका नाम है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन। अब यहाँ पर इन्होंने एक नई चीज़ ऐड कर दी है। अब जो भी विजिलेंस ऑफिसर होगा, यानी कि जो देखभाली करता है विजिलेंस ऑफिसर होगा, उसको हर तीन साल में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, ठीक है। अब पहले हम लोग ये सीवीसी जान लेते हैं क्या है, फिर उसके बाद आपको ये अच्छे से आर्टिकल समझ में आएगा। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं सबसे पहले एक सेकेंड, हाँ, तो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन एक आप कह सकते हो इंडियन गवर्नमेंटल बॉडी है, ठीक है, भारत की एक अपेक्स बॉडी, उच्च आप कह सकते हो बॉडी बोली जाती है इसको, और इसको बनाया गया था 1964 में ताकि जो गवर्नमेंट के करप्शन है ना उनको टैकल करा जा सके, उनको एड्रेस करा जा सके, जो करप्शन हो रहा है उनको देखा जा सके, उस वजह से इस बॉडी को बनाया गया। फिर 2003 में पार्लियामेंट ने एक सीवीसी एक्ट बनाया, ठीक है, फिर आप कह सकते हो इसको एक स्टैट्यूटरी स्टेटस दिया गया। और फिर उसके बाद जो सीवीसी है, ये ध्यान रखना है आपको, ये किसी मिनिस्ट्री किसी डिपार्टमेंट के थ्रू कंट्रोल ही नहीं किया जाता, ये एक इंडिपेंडेंट बॉडी है। अगर इंडिपेंडेंट होगी तभी बेटे ये सही से देख पाएगी, है ना, इंडिपेंडेंट बॉडी होगी तभी ये अच्छी तरीके से चीज़ों को आप कह सकते हो देख पाएगी, इन्वेस्टिगेट कर पाएगी। अगर किसी मिनिस्ट्री के अंडर में आती होगी तो कहीं ना कहीं ना चीज़ें जो है थोड़ी बहुत रिस्ट्रिक्टेड हो जाती हैं। ओके, नाउ अब यहाँ पे क्या है कि अब ये इंडिपेंडेंट बॉडी है तो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है? पार्लियामेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे क्या बात करी जा रही है कि देखो हमें गवर्नमेंट का करप्शन चेक करना है तो ऑब्वियस सी बात है हम लोगों को जो ऑफिसर्स हैं उनको ट्रांसफ़र तो करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम ट्रांसफ़र नहीं करेंगे वहीं पर ही एक ऑफिसर रहेगा, काफ़ी समय तक रहने वाला होगा, तो फिर जो है वो भी वहाँ पर अपने इंटरेस्ट के चक्कर में रह जाएंगे और फिर उसके बाद क्या होगा, कोई चीज़ बाहर निकल कर नहीं आएगी, ठीक है, मिली भगत हो जाएगी सबकी, फिर उसके बाद घोटाले चालू। अब यहाँ पर क्या होगा, हर तीन साल में जो है ऑफिसर चेंज होता रहेगा, तो हम लोग एक ट्रांसपेरेंसी को मेंटेन कर पाएंगे। वही यहाँ पर बताया गया है कि ये जो स्टेप उठाया गया है इससे क्या होगा, जो ट्रांसपेरेंसी है उसको मेंटेन किया जा सकेगा और जो है हम लोग ईजिली जो है वर्क कर सकेंगे, ठीक है। तो ये गाइडलाइंस क्या है मैंने अभी आपको बता दिया, यही बताया गया है कि क्यों करा जा रहा है, ताकि हम लोग ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर कर सकें और जो प्रोडक्टिविटी है काम की और ज़्यादा बढ़ा सकें, क्योंकि हो सकता है अगर कोई ऑफिसर लगातार वहाँ पे रहे तो वो भी वहीं पर उसी की तरह मिल जाए उसी काम में, ठीक है। नाउ बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पे आता है एक नेक्स्ट आर्टिकल और छोटा सा अपडेट अगेन कोविड नाइन्टीन के बारे में एक छोटा सा आइडिया आप लोग रख सकते हो। बोला यह जा रहा है कि अगर हम डेली बेसिस पे कोविड के केसेस देखें तो दुनिया भर में सबसे ज़्यादा निकल रहे हैं भारत के अंदर। अगर हम बात करें ट्यूसडे में तो पिछले 24 घंटे के अंदर लगभग एक लाख पंद्रह हज़ार न्यू कोविड के केसेस देखने को मिले हैं, उसके बारे में बताया गया है, ठीक है। सितंबर तक मामला बढ़ता हुआ आ रहा था पिछले साल तक, लेकिन सितंबर के बाद से ये केसेस लगातार डाउन हो रहे थे, लेकिन अब आप देख पाओगे कि डेली बेसिस पर ये केसेस जो हैं बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे देख पाओगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल बन चुका है आज के टाइम का, और इस आर्टिकल को कल मैंने पूरी तरह से डिस्कस किया था कल के एडिटोरियल में, ठीक है। तो मैं आप लोगों से प्लीज़ बोलूँगा जाकर उसको भी एक बार आप लोग देख सकते हो, अच्छे से सारे एस्पेक्ट्स को कवर कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि एडिटोरियल तो ऑब्वियस सी बात है, तो हमने उसको काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया है, लगभग 10 से 11 मिनट में सिर्फ मॉइस्ट के बारे में जाना है अच्छी तरीके से, गवर्नमेंट के क्या क्या इनिशिएटिव्स हैं, मॉइस्ट कौन होते हैं, ठीक है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, नक्सल या अटैक कहाँ कहाँ पर देखने को मिलता है, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने अच्छे से कवर करी हैं, तो आप जाकर एक बार उसको रिव्यू कर लेना।
नाउ यहाँ पे अगर हम बात करें क्या बोला जा रहा है, देखो अभी क्या हुआ था, छत्तीसगढ़ के अंदर सुकमा डिस्ट्रिक्ट में एक नक्सल अटैक देखने को मिला है। वहाँ पर हमारे 22 जवान वीरगति को प्राप्त हो गए और जो है एक जवान हमारे मिसिंग है। अब वो मिसिंग जो थे यहाँ पे आप देख पाओगे एक कमांडो, वो माओइस्ट की कस्टडी के अंदर है, यहाँ पे ये बोला जा रहा है। तो उनकी, उन्होंने अपनी कस्टडी में ले रखा है और इनके द्वारा ये कहना है कि जो अगर यहाँ पे रिलीज़ करना है इनको तो क्या करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को एक मीडिएटर रखना पड़ेगा, ठीक है, एक बिचौलिया रखो, उनसे बातचीत करो, ठीक है, मॉइस्ट से बातचीत होगी तो आप उसके बाद ही जो है इनको रिलीज़ करा जाएगा। ओके, तो उसके बारे में यहाँ पर बताया गया। तो ये छोटा सा आर्टिकल था, और डिटेल में जानना है तो मैं फिर से प्लीज़ बोलता हूँ, आप लोग जाकर कल वाला आर्टिकल ज़रूर देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट वो हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और कवर करनी है तो मैं आपको वो भी कवर कर देता हूँ। देखो जो मॉइस्ट कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो इंडिया में कहाँ कहाँ पर देखने को मिलते हैं, कौन-कौन से एरियाज़ हैं ज़्यादातर। तो देखो जो रेड कलर से जितने भी आपको पैचेस दिख रहे हैं ये सारे हाईली अफेक्टेड एरिया हैं, जैसे कि छत्तीसगढ़ सबसे ज़्यादा अटैक वहाँ पे देखने को मिलता है, झारखंड वहाँ पे भी मॉइस्ट कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। और जो ऑरेंज, ऑरेंज वाले एरिया है वो मॉडरेटली अफेक्टेड है, वहाँ पे थोड़ा सा कम आपको नक्सल अफेक्टेड एरिया देखने को मिलेगा। और जो मार्जिनली है वहाँ पे सबसे कम और उससे भी कम जो है यहाँ पे ये अफेक्टेड एरियाज़ है। तो आपको ध्यान रखना है ये सारे एरियाज़ हैं जहाँ पर नक्सलिज्म देखने को मिलता है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे आता है एक और आर्टिकल। देखो जो यूएस के स्पेशल एनवॉय हैं, इनके द्वारा ये बोला गया कि जो इंडिया है, आप कह सकते हो वो यूएस का एक बहुत ही बेहतरीन एलाई बन सकता है क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए। जो क्लाइमेट चेंज की आज के टाइम पर प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं उससे इंडिया और यूएस मिलकर फाइट कर सकते हैं बहुत ईजिली, यहाँ पर इनके द्वारा बोला गया है, ठीक है। तो बोला गया इंडिया एक रेड हॉट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है क्लीन एनर्जी के लिए, ठीक है, अगर, अगर आप देखोगे तो। और जो है यूएस के स्पेशल एनवॉय हैं, मैंने आपको बताया, इन्होंने बोला कि अगर हम लोग दोनों ये आपस में मिलकर काम करती हैं तो बेहतरीन तरीके से इंडिया और यूएस क्लाइमेट चेंज को टैकल कर पाएंगे। ओके, और यहाँ पर जो है कैसे बोला गया ये सब, क्योंकि यहाँ पे आप देख पाओगे जो है जॉन कैरी हैं, इन्होंने मीटिंग करी है एनवायरनमेंट मिनिस्टर के साथ, हमारे प्रकाश जावड़ेकर साहब के साथ, ठीक है, और एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के साथ। कब? ट्यूसडे के दिन। और ये बोला जा रहा है आज क्या है, वेडनेसडे, तो वेडनेसडे में ये हमारे प्राइम मिनिस्टर से भी मिलेंगे, पेट्रोलियम मिनिस्टर से भी मिलने वाले हैं। ओके, तो देखेंगे क्या क्या यहाँ पे बातचीत होंगी। और फिलहाल आपको ये भी ध्यान रखना है 22 अप्रैल को होगा एक बहुत बड़ा क्लाइमेट चेंज समिट, 22 अप्रैल को होगा ये। तो उसके अंदर जो है अब बहुत सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, क्या क्या यहाँ पर होने वाला है, ठीक है, और भी बहुत सारी कंट्रीज़ जो यहाँ पे होंगी और क्लाइमेट चेंज से कैसे टैकल किया जाएगा, क्या क्या सोल्यूशन निकल कर आएगा, ये सारी बातें हम लोग करने वाले हैं। तो तब देखा जाएगा क्या क्या होगा। ओके, फिलहाल अभी यूएस ने यहाँ पे कमिटमेंट ये लिया है कि वो जो अपना एमिशंस है उसे लगभग 1.5 डिग्री सेल्सियस से नीचे लेकर आएगा जितना यहाँ पे पोल्यूशन हो रहा है, क्योंकि यूएस आज के टाइम पर टॉप की कंट्री है, फिर चाइना टॉप की कंट्री है जो कि आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा एमिशन करते हैं। ओके, ना उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। और यहाँ पे आप देख पाओगे, आते हैं पेज नंबर थर्टीन के ऊपर, that is world section. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। सबसे पहला आर्टिकल आता है ये वाला, जैसा मैंने आपको बताया था, इसके बारे में भी हमने कवर किया है, ईरान न्यूक्लियर डील के बारे में। तो देखो ईरान न्यूक्लियर डील को लेकर जो है बातचीत हो चुकी है चालू। अब यहाँ पे देखो ईरान न्यूक्लियर डील के बारे में पूरी तरह से समझाया गया, यहाँ से यहाँ तक देखोगे सब ईरान न्यूक्लियर डील क्या है इसको समझाया गया है। अभी मैं आपको एक ओवरव्यू दूंगा और उसके साथ साथ यहाँ पे क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं ये भी हम लोग देखेंगे। चलो हम लोग पहले ईरान न्यूक्लियर डील को समझते हैं ताकि आप अच्छे से चीज़ों को कनेक्ट कर पाओ। साल 2015 की बात है, यूएस के प्रेसिडेंट हुआ करते थे बराक ओबामा। इन्होंने क्या करा, ईरान के साथ, एक सेकेंड, हाँ, बराक ओबामा हुआ करते थे प्रेसिडेंट साल 2015 में। इन्होंने क्या करा, ईरान के साथ कर दी थी एक ईरान न्यूक्लियर डील। अब इस डील में क्या बोला था कि जो ईरान है, देखो ईरान के अंदर ना जो यूरेनियम है वो काफ़ी मात्रा में पाया जाता है और यूरेनियम का एनरिचमेंट करके क्या कर सकते हैं, न्यूक्लियर बॉम्ब्स बना सकते हैं, ठीक है। और न्यूक्लियर बॉम्ब्स होते हैं बहुत ही ज़्यादा डेंजरस। तो यहाँ पर बराक ओबामा ने सोचा क्यों ना ईरान से डील कर ली जाए, और वो डील में क्या हुआ कि ईरान से बोला कि आप जो है यूरेनियम का एनरिचमेंट नहीं करोगे, ठीक है। और क्या होगा, जो ईरान के ऊपर बहुत सारे इंटरनेशनल सैंक्शंस लगे हुए थे, तो क्या करेंगे बराक ओबामा, वो सारे सैंक्शंस हटवा देंगे, ठीक है। सैंक्शंस हट जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है कंट्री को काफ़ी हद तक रिलीफ मिल जाता है। तो यहाँ पर ये सारी सिचुएशन क्रिएट हुई, ये डील थी। हाँ भाई ईरान ने एक्सेप्ट कर ली, हाँ बोला चलो बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे हम लोग एनरिचमेंट नहीं करेंगे, आप हमारे ऊपर से सैंक्शंस हटाओ, हो गई ये डील फाइनल। फिर ये हो गई ईरान न्यूक्लियर डील, इस तरीके से यहाँ पर बढ़ती हुई चली आगे। अब क्या हुआ, आगे जाकर जब बराक ओबामा का टाइम था वो पूरा तरह से हट गया, ठीक है। Barack Obama as a president हट चुके थे, नए प्रेसिडेंट आ गए थे, वो थे डोनाल्ड ट्रंप। अब डोनाल्ड ट्रंप ने क्या करा, 2018 में इस ईरान न्यूक्लियर डील से यूएसए को निकाल दिया बाहर। इन्होंने बोला इस डील में यूएसए की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। और डील से बाहर निकालने के बाद सिचुएशन वैसी कर दी कि वापस से ईरान के ऊपर ढेर ढेर सारे सैंक्शंस लगा दिए। इनफैक्ट ईरान की काफ़ी बुरी हालत हो चुकी थी बीच में, आप लोगों को मालूम होगा, क्योंकि देखो ईरान के ऊपर इतने सारे सैंक्शंस लगा दिए कि ईरान से कोई व्यापार भी नहीं कर सकता था। और ऑब्वियस सी बात है ईरान के अंदर काफ़ी मात्रा में क्रूड ऑयल, ठीक है, देखने को मिलता है। तो फिर हम लोग जो इंडिया है, इंडिया भी ईरान से क्रूड ऑयल काफ़ी हद तक परचेज़ करता था, कच्चा तेल जिसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है। अब वो क्रूड ऑयल हम लोग परचेज तो करते थे, लेकिन अब यहाँ पर यूएसए ने उस चीज़ के ऊपर भी रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए, ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए कि कोई व्यापार नहीं करेगा इससे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने व्यापार करना भी बंद कर दिया, हमने क्रूड ऑयल परचेज करना भी बंद कर दिया, ठीक है। I hope आप लोगों को प्रॉब्लम समझ में आ गई, ये सारी चीज़ें कहाँ तक क्रिएट हो रही हैं। नाउ अब क्या हुआ, फिर से इलेक्शन हुए, डोनाल्ड ट्रंप गए अब यहाँ पर, ये भी अब नए प्रेसिडेंट चूज होकर आ गए, वो कौन है, जो बाइडन। अब जो बाइडन का चाह ये चाहते हैं कि जो ईरान न्यूक्लियर डील है इसको वापस से लिया जाए, यूएसए को वापस से इस ईरान न्यूक्लियर डील के अंदर लेकर आया जाए, ठीक है। काफ़ी हद तक अभी यहाँ पे कोशिश तो करी गई थी, लेकिन बीच में बातचीत हुई है, लेकिन अब यहाँ पर जो है स्टार्ट ले रहे हैं। अब क्या है, जो बातचीत है वो स्टार्ट हो चुकी है कि ईरान न्यूक्लियर डील को किस तरीके से हम लोग वापस से रिवाइव कर सकते हैं, वापस से जीवित कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे आने वाले टाइम पे क्या सिचुएशन होगी। I hope आप लोगों को ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, क्या है ईरान न्यूक्लियर डील, मैंने सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर कर दी हैं। ओके, और उसके बाद आता है ये वाला नेक्स्ट आर्टिकल। इसके बारे में हमने कल भी पढ़ा था। देखो ये आर्टिकल लगभग पाँच दिन से न्यूज़ के अंदर है, ठीक है, पाँच दिन से ये लगातार न्यूज़ में है। यहाँ पे बात करी जा रही है जॉर्डन के बारे में। पहले हम जॉर्डन की लोकेशन देखेंगे, फिर उसके बाद इस इशू को समझेंगे। कल भी मैंने समझाया था, ठीक है, एक तरीके से आप लोग अगर कल कल का अच्छे से आपने न्यूज़पेपर एनालिसिस देखा होगा तो आपको काफ़ी सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर होंगी, ठीक है। पहले हम लोग जॉर्डन को देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाओगे यह है कंट्री जॉर्डन। इसकी बहुत सारी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं जिनको आपको अच्छे से फोकस करना है। इधर है सऊदी अरेबिया, यहाँ पर इराक है, ये है सीरिया और इधर इसराइल और ये वेस्ट बैंक जिसको हम लोग पैलेस्टीन बोलते हैं, ठीक है। जॉर्डन की कैपिटल है अम्मान और जॉर्डन में लगभग आज के टाइम पर पॉपुलेशन है वन करोड़ के आसपास और जिसमें से 95% ज़्यादातर सुन्नी मुस्लिम्स हैं, ओके। और जॉर्डन के अंदर गवर्नमेंट वगैरह कैसे चलती है, जॉर्डन के अंदर मोनार्क है, ठीक है। मोनार्क यहाँ पे मतलब कि जो किंग वगैरह है, एक राजा वगैरह का शासन चलता है इस तरीके से आप कह सकते हो। जो रॉयल फैमिली है वहाँ पे वो पूरी तरह से रूल करती है, उनके पास सारी पावर्स हैं, ठीक है, रॉयल फैमिली के पास पूरी पावर्स हैं। अब यहाँ पर इन्हीं रॉयल फैमिली के बीच में जो भाई हैं ये दोनों, इनके बीच में ही डिस्प्यूट चल रहा है। वो क्या डिस्प्यूट है आपको मैं बता देता हूँ। देखो जॉर्डन्स के प्रिंस हैं, एक तरफ है प्रिंस हमज़ा, ठीक है, इनका नाम है प्रिंस हमज़ा, यहाँ पे आप देख पाओगे। दूसरी तरफ प्रिंस हैं अब्दुल्ला, जो कि आज के टाइम पर जॉर्डन के वाकई में किंग हैं अब्दुल्ला टू, ठीक है, जो कि आज के टाइम पर जॉर्डन के किंग हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और ये दोनों कौन है, ये दोनों हाफ ब्रदर हैं। हाफ ब्रदर का मतलब दोनों के फादर तो एक ही हैं लेकिन मदर अलग अलग है, क्योंकि और इनके फादर कौन थे, वो थे हुसैन साहब। इनकी चार वाइफ थी, ठीक है। अब यहाँ पे चार वाइफ थी तो इनकी जो सेकंड वाइफ के बेटे थे वो थे अब्दुल्ला, ठीक है, जो कि आज के टाइम पर जॉर्डन के किंग हैं। और जो चौथी वाइफ के बेटे थे वो हैं प्रिंस हमज़ा, बेटे थे नहीं बेसिकली हैं बेटे प्रिंस हमज़ा। अब क्या है कि देखो ये लोग क्या करते थे, जो हुसैन साहब है प्रिंस हमज़ा को ज़्यादा प्यार देते थे, ठीक है। और इनका मानना ये था कि देखो जो हुसैन साहब हैं, इन दोनों के जो फादर हैं, 1999 में उनकी डेथ हो गई थी और ये चाहते थे कि जॉर्डन को अब कौन रूल करे, वो करे प्रिंस हमज़ा। लेकिन प्रिंस हमज़ा की एज उस समय काफ़ी कम थी, तो इन्होंने क्या करा, अब्दुल्ला को किंग बनाया। अब्दुल्ला वहाँ पे किंग बने और अब्दुल्ला जो है अभी तक रूल कर रहे हैं तब से, ठीक है, 1999 से अभी तक रूल कर रहे हैं। और अब्दुल्ला ने क्या करा, साल 2004 में फादर की डेथ के बाद जो प्रिंस हमज़ा के ऊपर से टाइटल हटा दिया, बोल दिया गया प्रिंस हमज़ा यहाँ पर किंग बन ही नहीं सकते, ठीक है। ये सारी सिचुएशन आ गई। नाउ अभी न्यूज़ के अंदर क्यों है, न्यूज़ के अंदर ये है कि जो प्रिंस हमज़ा हैं इनको हाउस अरेस्ट करवा दिया है किसने, आज के टाइम के जो जॉर्डन के किंग हैं अब्दुल्ला ने। तो आपस में दोनों के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है। हाउस अरेस्ट क्यों करवाया गया है, क्योंकि प्रिंस हमज़ा ने बहुत सारे मुद्दे उठाए हैं करंट गवर्नमेंट को लेकर, मतलब एक तरीके से जो किंग अब्दुल्ला टू हैं इनसे, इनके शासन में काफ़ी आप कह सकते हो करप्शन है, इन सब चीज़ों के मुद्दे उठाए गए इनके द्वारा, तो फिर इनको हाउस अरेस्ट करवा दिया गया है। ये है मुद्दा। I hope आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने यहाँ पे आप देख पाओगे एक्यूज़ किया है फॉर्मर क्राउन प्रिंस हमज़ा को, और आप कह सकते हो इनके हाफ ब्रदर ने जो है किंग अब्दुल्ला टू ने इनको हाउस अरेस्ट करवा दिया है। बहुत सारे लोग साथ में इनके हाउस अरेस्ट करवा दिए गए हैं। ये सारी बातें कैसे पता चली? क्योंकि प्रिंस हमज़ा ने एक वीडियो शेयर किया था बीबीसी न्यूज़ के साथ। I hope आप लोगों को पूरा मुद्दा क्लियर हो गया होगा। अब ज़्यादा बार बार इस मुद्दे के बारे में मत आना, ठीक है, हमने काफ़ी बार डिस्कस कर लिया है, वरना ये म्यांमार की तरह बन जाएगा रोज़ाना वाला। और उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आता है ये वाला। अभी क्या होने वाला है, जापान और यूएसए की होने वाली है मीटिंग, और ये होगी फिजिकल मीटिंग, ठीक है, ध्यान रखना पहली फिजिकल मीटिंग होगी। यानी कि अभी तक कोविड से अगर हम देखें तो बहुत सारी हम लोगों ने वर्चुअल मीटिंग्स देखी हैं। अब यहाँ पे क्या होगा, ये आपस में बातचीत करेंगे तो चाइना को हो रही है टेंशन। चाइना को यहाँ पर थ्रेट क्या है कि जापान कहीं चाइना के मुद्दे ना उठाए, क्योंकि जापान आज के टाइम पर बहुत स्ट्रिक्ट लेकर चल रहा है चाइना को। जापान हमेशा बीजिंग को लेकर चल रहा है। क्या कि देखो चाइना के अंदर एक जिनजियांग वाला रीजन है, कौन सा? जिनजियांग वाला रीजन, वहाँ पर उइगुर मुस्लिम्स रहते हैं और उइगुर मुस्लिम्स को बहुत ही बुरी तरीके से ट्रीट करता है चाइना, ठीक है, उनको रमज़ान के रोज़े नहीं रखने देता, इनफैक्ट बहुत बुरी तरीके से ट्रीट, ट्रीट किया जाता है, उनको दाढ़ी नहीं बढ़ाने दी जाती, उनको उनकी कुरान नहीं पढ़ने जीता, दी जाती, चाइना अपनी एडिशन की कुरान देता है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं, ठीक है। नाउ यहाँ पर ये मुद्दा उठा दिया जापान ने कि चाइना सही नहीं कर रहा है, एक तो जिनजियांग वाला रीजन में सही नहीं कर रहा है, दूसरा हांगकांग को पूरी तरह से आप कह सकते हो तबाह कर रखा है। एक तो सब जगह कब्जा करने की आदत होती है, दूसरी तरफ आप देखोगे बहुत सारे नेशंस के साथ चाइना के डिस्प्यूट चल रहे हैं, ठीक है। तो फिर यहाँ पर यह मुद्दा उठाया गया। नाउ यहाँ पे चाइना टेंशन में यह है कि अभी हम लोग क्या होगा कि जो जापान के प्राइम मिनिस्टर हैं योशिहिदे सुगा, ये कहाँ पर जाने वाले हैं, ये जाएंगे वॉशिंगटन, मीटिंग होगी जो बाइडन के साथ जो कि यूएस के प्रेसिडेंट हैं 16 अप्रैल को, तो कहीं ये मुद्दे ना उठाएं, ठीक है। तो बेसिकली ये बोला जा रहा है। I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नाउ ये याद रखना, अब जो यूएस के लीडर हैं जो बाइडन, पहली बार ये फिजिकल मीटिंग करेंगे एक किसी नए प्राइम मिनिस्टर के साथ, वो है योशिहिदे सुगा, यानी फिजिकल मीटिंग। अभी तक इन्होंने फिजिकल मीटिंग नहीं करी है, सारी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू हुई है। अब पहली मीटिंग हो रही है जापान के पीएम के साथ, तो इसके बारे में ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे पेज नंबर 14 है, दैट इज बिजनेस सेक्शन. यहाँ पे बात करी गई है इंडिया की ग्रोथ के बारे में। देखो हम लोग अंदाज़ा ये लगा कर चल रहे थे कि आने वाले टाइम पे इंडिया की ग्रोथ, इंडिया का इकोनॉमी है वो हम देख पाएंगे 12.5% से लगभग ग्रो होगी, लेकिन हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि कोविड की सेकेंड वेव देखने को मिली है और उसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है, लगातार ढेर सारे केसेस देखने को मिल रहे हैं। तो अब ये जो काफ़ी ज़्यादा रिस्क पर आ चुका है, ठीक है। अब हमें नहीं लगता कि हाँ जल्द से जल्द हम इस इकोनॉमी को अचीव कर पाएंगे। अभी हम लोग बात करें तो पिछले साल में जो हमारी इकोनॉमी है वो लगातार कॉन्ट्रैक्ट हुई है, 8% से लगातार गिरती हुई नज़र आई है। और बहुत सारी रिपोर्ट्स का ये कहना था, उनका प्रोजेक्ट ये था कि 12.5% से आने वाले टाइम पे हमारी इकोनॉमी ग्रो होगी, लेकिन अब कोविड नाइन्टीन ने यहाँ पर ये सारी आशाएं आज कह सकते हो उस पर पानी फेर रखा है। हम काफ़ी कह सकते हो कि चिंता में ही हैं कि यहाँ पर इकोनॉमिक ग्रो होगी नहीं होगी, क्योंकि कोविड के अगेन केसेस देख रहे हो आप, देख पाओगे बहुत सारी जगह पर नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है, बहुत सारी चीज़ें बंद कर दी गई हैं। ओके, नाउ यहाँ पर ये सारी चीज़ें देख पाओगे आईएमएफ ने बोला है, इंडियन मॉनेटरी फंड ने, उन्होंने बोला जो करंट वेव है कोविड नाइन्टीन का ये काफ़ी खतरनाक हो सकता है। ठीक है, आईएमएफ के बारे में याद रख लेना, ये सॉरी इंटरनेशनल, <laughs> मैंने इंडियन बोल दिया होगा, ध्यान नहीं रहा मुझे, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें 190 कंट्रीज़ हैं जो कि वर्क करता है, दुनिया भर में मॉनेटरी कोऑपरेशन को लेकर काम करता है, एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बनाता है, ठीक है, कि हाँ लोगों के पास पैसा प्रोवाइड हो, पैसों को लेकर खासकर मॉनेटरी नाम है तो पैसा को लेकर ही यहाँ पर ये काम करता है, इकोनॉमिक ग्रोथ देता है और पूरे दुनिया के अंदर क्या होता है कि ये पॉवर्टी को कम करने की कोशिश करता है, गरीबी को कम करा जा सके। ठीक है, नाउ बढ़ते हैं अपने एडिटोरियल की साइड, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। नाउ आज का सबसे पहला एडिटोरियल है ये वाला, इसको डिस्कस करेंगे थोड़ा सा डिटेल में, कैसे आप लोग अपना आंसर राइटिंग कर सकते हो उसको भी डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, थोड़ा सा जल्दी कवर करेंगे, मुझे ये जल्दी वीडियो रिकॉर्ड करना है क्योंकि उसके बाद काफ़ी काम भी है। तो सबसे पहला यहाँ पे आर्टिकल बात करता है इंडिया पाकिस्तान के बारे में। आप लोगों को मालूम होगा इंडिया पाकिस्तान काफ़ी हद तक न्यूज़ है पिछले कुछ दिनों से। अभी तो आप लोगों को मालूम होगा एलओसी पर जो सीज़ फायर एग्रीमेंट है, लाइन ऑफ कंट्रोल पर, तो दोनों ने डिसाइड किया है कि हम उस एग्रीमेंट को फॉलो करेंगे। ठीक है, ये बात अलग थी, ये हमने डिस्कस कर लिया था। नाउ अब क्या बात है, अभी हाल ही में आप लोगों को मालूम होगा इकतीस मार्च को इकतीस मार्च को पाकिस्तान के इकोनॉमिक कॉरिडोर कोऑर्डिनेशन कमेटी ने डिसाइड किया कि वो भारत से कॉटन और शुगर को इंपोर्ट करेंगे। लेकिन एक अप्रैल को पूरे पाकिस्तान के लोगों को बना दिया अप्रैल फूल। ठीक है, <laughs> अप्रैल फूल क्यों बना दिया और एक अप्रैल को पलट गए बात से। अप्रैल में क्या करा, जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, उन्होंने बोला कि नहीं हम लोग भारत से कोई भी चीज़ इंपोर्ट नहीं करेंगे। ठीक है, एक दिन पहले तो अनाउंस किया इंपोर्ट करेंगे, दूसरे दिन अप्रैल फूल बना के बोल दिया कि नहीं हम लोग इंपोर्ट नहीं करने वाले। क्यों इंपोर्ट नहीं करेंगे? क्योंकि आर्टिकल 370 की वजह से। इनके द्वारा बोला गया जब तक भारत जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 को रिस्टोर नहीं करेगा तब तक हम लोग जो है यहाँ पर ट्रेड नहीं करेंगे, व्यापार नहीं करेंगे भारत के साथ। ऐसा यहाँ पे स्टेटमेंट था। नाउ ये सिचुएशन चल रही है, I hope आप लोगों को क्लियर हुई है। नाउ हम लोग अब अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको अच्छे से कवर करेंगे। देखो जो व्यापार है इंडिया और पाकिस्तान का, इसको आप लोगों को ध्यान रखना है अच्छे से। ये आपके जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो जाएगा। जीएस पेपर टू में आपको दो टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, effect of policies politics of countries on India's interest और दूसरा इंडिया एंड इट्स नेबर। तो ये दोनों टॉपिक्स आप इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। सबसे पहले क्या हुआ था, पाकिस्तान के साथ जो व्यापार है वो बैन कर दिया गया था। कैसे बैन हुआ था? क्योंकि 2019 में हमने क्या करा था, आर्टिकल 370 हमने एब्रोगेट कर दिया था जम्मू कश्मीर का, जिसकी वजह से यहाँ पर पाकिस्तान ने क्या करा, पाकिस्तान ने हमारे साथ ट्रेड बंद कर दिया था। ठीक है, उन्होंने बोला जब तक ये वापस से रिस्टोर नहीं होगा तब तक हम लोग व्यापार नहीं करेंगे। दूसरी तरफ ट्रेड बैन करने का एक और रीज़न ये है, ट्रेड जो बंद हुआ था, पुलवामा अटैक हुआ था, आप लोगों को मालूम होगा। ठीक है, पुलवामा अटैक की वजह से हम लोगों ने क्या करा, क्योंकि हमारे काफ़ी जवान जो हैं वो आप कह सकते हो शहीद हुए थे, तो उसकी वजह से हम लोगों ने क्या करा, पाकिस्तान के इंपोर्ट के ऊपर, यानी कि जो भी अगर पाकिस्तान एक्सपोर्ट करेगा हम लोगों को, हम जो इंपोर्ट करेंगे पाकिस्तान से, उसके ऊपर हम टैरिफ लगा देंगे। और हमने 200% का टैरिफ लगा दिया, तो ऑब्वियस ही बात है पाकिस्तान ही इसका पैसा भी पे करेगा, सामान और भी ज़्यादा महंगा हो जाएगा, तो सब पाकिस्तान क्यों बेचेगा इसको, ठीक है। तो दूसरा रीज़न पुलवामा अटैक की वजह से हमने ये टैरिफ लगा दिया, उसकी वजह से भी जो व्यापार है दोनों के बीच में वो कम हो गए, बैन हो गए एक तरीके से। नाउ अगर हम व्यापार के बारे में बात करें दोनों कंट्रीज़ के बीच में, तो काफ़ी बुरी तरीके से हिट हो रहा है। अगर हम बात करें तो पहले दो हज़ार अट्ठारह, अट्ठारह उन्नीस के आसपास तो सही चलता था व्यापार, लेकिन उसके बाद से अगर हम बात करें 2019-20 और 20-21 में लगातार जो इनका ट्रेड है वो डाउन होता हुआ आया है। और इंडिया पाकिस्तान की अगर हम बात करें बैन से पहले, यानी कि जो व्यापार में बैन लगा है, ट्रेड में जो अब की बार बैन लगा दिया गया है, उससे पहले कैसा ट्रेड होता था, तो इंडिया जो है ट्रेड सरप्लस में चलता था, यानी कि इंडिया एक्सपोर्ट ज़्यादा करता था और इंपोर्ट बहुत कम करता था, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाओगे ये साल 2016 वगैरह की बात है, ठीक है। तो यहाँ पर 2015-16 में आप देख पाओगे, ठीक है। तो हम लोग काफ़ी बढ़िया तरीके से ट्रेड कर रहे थे, लेकिन उसके बाद से बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हैं। आपको मालूम होगा उरी टेरर अटैक हुआ था, ठीक है। फिर उसके बाद हमने सर्जिकल स्ट्राइक करी थी, तो फिर उसके बाद से जो है ट्रेड ना लड़खड़ाना चालू हो गया। उससे पहले काफ़ी हद तक हम लोग ट्रेड करते थे, व्यापार करते थे। नाउ अब यहाँ पर जो एक तरीके से कह सकते हो ट्रेड बिल्कुल ठप है, हम लोग पाकिस्तान के साथ व्यापार बहुत ही ज़्यादा कम ना के बराबर करते हैं। अब हम लोग दूसरी तरफ बात करते हैं कौन-कौन से प्रोडक्ट्स हैं जिनका व्यापार होता है, यानी कौन-कौन से सामान को हम लोग इधर से उधर खरीदते हैं। तो सबसे पहले पाकिस्तान जो है आप कह सकते हो इंडिया का टॉप 50 ट्रेडर पार्टनर्स में से आता है। ये साल 2018-19 का डेटा बताता है, ठीक है। साल 2018-19 के डेटा में अकॉर्डिंग ये बात बोली गई है। लेकिन अगर हम दूसरी तरफ बोलें तो जो पाकिस्तान है वो भारत से इंपोर्ट करता है कॉटन वगैरह को, यहाँ पर आप कह सकते हो अगर हम लोग कहें तो, क्योंकि यहाँ पे आप लोग देख पाओगे पाकिस्तान जो है काफ़ी हैविली डिपेंडेंट है किस चीज़ के ऊपर, रॉ मटेरियल्स के ऊपर। उनको अपनी टेक्सटाइल्स के लिए रॉ मटेरियल्स चाहिए, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ के लिए यानी कि आप कह सकते हो मेडिसिन वगैरह भी यहाँ पर इंपोर्ट करता है। तो यहाँ पे ये जो प्रोडक्ट्स हैं ये ट्रेड करे जाते हैं, लेकिन आज के टाइम पर ये कोई ट्रेड नहीं चल रहा। फिर अगर हम लोग बात करें तो खासकर 2018-19 में कॉटन और ऑर्गेनिक केमिकल्स अगर हम बात करें तो इंडिया ने एक्सपोर्ट करे थे पाकिस्तान को, क्योंकि जो है पाकिस्तान के अंदर कॉटन जो है इतना ज़्यादा उगाया नहीं जाता है, तो उसकी वजह से पा, पाकिस्तान को इंडिया से सस्ता भी पड़ता है, तो उसकी वजह से यहाँ पर पाकिस्तान से ट्रेड किया जाता है। नाउ अगर हम लोग बात करें कि हम लोग क्या-क्या उससे हमने इम्पोर्ट करते हैं, इम्पोर्ट हम लोग ज़्यादा सामान नहीं करते। मेजर आइटम्स आप लोग देख पाओगे, डाइंग डाइंग एक्सट्रैक्ट्स हो गया, न्यूक्लियर रिएक्टर्स, बॉयलर्स, मशीनरी, ये सारी चीज़ें हम लोग थोड़ा सा इंपोर्ट करते हैं। Now ban लगा जैसे ही उसके बाद ये सारी चीज़ें स्टॉप हो गई। कॉटन खासकर सबसे ज़्यादा आप कह सकते हो बुरी तरह से हिट हुआ है, कॉटन हमने एक्सपोर्ट करना ही बंद कर दिया है। ओके, नाउ उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे कोविड नाइन्टीन पैंडमिक आया, उसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हैं। नाउ अब यहाँ पे अगर हम बात करें इंडिया इंपोर्ट क्या करता है, सॉरी यहाँ पर मैंने अभी जो ऊपर बताया ना आपको, वो भी हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। <laughs> मैंने आपको बता दिया यहाँ पे इंपोर्ट क्या करते हैं हम लोग पाकिस्तान से। इंपोर्ट हम लोग करते हैं edible fruits, nuts, salt, sulphur, stone, plastic materials, ये सारी चीज़ें हम लोग इंपोर्ट करते हैं। और एक्सपोर्ट क्या करते हैं, कॉटन और डाइंग एक्सट्रैक्ट्स हो गया, प्लास्टिक स्टेनिंग हो गए, nuclear reactor, boiler machinery, mechanical appliances, ये सारी चीज़ें हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं। ओके, ये ध्यान रखना। नाउ अगर हम लोग बात करते हैं अभी फ़िलहाल इस समय ट्रेड वगैरह मैंने आपको जैसा बताया रिमूव हो चुका है लगभग काफ़ी हद तक। और यहाँ पर देखो जो है पाकिस्तान को ना भारत से जो कॉटन वगैरह बाकी पाकिस्तान इंपोर्ट करता है वो सस्ता पड़ जाता है, ठीक है। हाँ, ऐसा नहीं है कि कॉटन का लीड प्रोड्यूसर भारत ही है, तो इंडिया में तो कॉटन इतना ज़्यादा देखने को मिलता है, लेकिन ये जो पाकिस्तान है बाकी कंट्री से भी ले सकता है, लेकिन बाकी कंट्री से पड़ जाता है महंगा, तो उस वजह से ये इंडिया से ट्रेड कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे मैंने आपको पूरा का पूरा ट्रेड बता दिया है किस तरीके से इंडिया और पाकिस्तान का ट्रेड है। अगर कोई भी क्वेश्चन आए इस ट्रेड से रिलेटेड तो आप इजीली कर पाओगे क्या क्या होता है, ठीक है। अभी मतलब कि ट्रेड पे बैन कैसे लगा है, बैन से पहले किस तरीके का ट्रेड हुआ करता था, क्या क्या प्रोडक्ट्स हम लोग ट्रेड करते हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने क्लियर कर ली हैं। ओके, नाउ बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे आता है म्यांमार के बारे में बातचीत करी गई है। बोला ये क्या है, इंडिया, चाइना और जो आसियान कंट्रीज़ है उनको मिलकर प्रेशर डालना चाहिए जुंता के ऊपर, जो कि म्यांमार की आज के टाइम पर मिलिट्री रूल चल रहा है म्यांमार में, उस रूल के ऊपर प्रेशर डालो ताकि वहाँ की जो डेमोक्रेसी है उसको वापस से रिस्टोर करा जाए। म्यांमार के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं क्योंकि म्यांमार में मिलिट्री कू हो चुका था, यानी कि एक फरवरी को तख्ता पलट हो गया था। जो मिलिट्री है वहाँ पे उन्होंने अपना गवर्नमेंट आप कह सकते हो रूल कर रही है, और जो डेमोक्रेसी थी वहाँ पर, जो पॉलिटिकल पार्टी हुआ करती थी उसको हटा दिया गया है। तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है लोगों को ये चीज़ पसंद नहीं है, लोग सड़कों पर निकल कर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि हम लोग को मिलिट्री गवर्नमेंट नहीं चाहिए, ठीक है। और थाउजेंड थाउजेंड कह रहा हूँ सॉरी, हंड्रेड प्रोटेस्टर्स जो हैं आप कह सकते हो आ, मार दिए गए अभी पिछले दिनों में, यहाँ पे सत्ताईस मार्च की बात है। तो इस तरीके की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, बहुत सारी लोग यानी कि अपनी कंट्री की मिलिट्री अपने लोगों को मार रही है, तो आप समझ सकते हो क्या हालत है किसी कंट्री की, ठीक है। तो ऐसी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, तो इसके लिए बोला जा रहा है इंडिया, चाइना और जो आसियान की कंट्रीज़ है उनको मिलकर जो है यहाँ पर स्टेप उठाना चाहिए, प्रेशर डालना चाहिए म्यांमार मिलिट्री के ऊपर, ठीक है। प्रेशर डालेंगे तो ज़्यादा बेटर तरीके से वर्क होता हुआ नजर आएगा। ओके, नाउ अब यहाँ पे क्वेश्चन ये उठता है आप लोगों के लिए से कि आसियान के अंदर कौन कौन सी कंट्रीज़ है, कौन कौन से मेंबर्स हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल ये वाला, यहाँ बात करी गई है साइबर अटैक के बारे में, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग बहुत बार पढ़ चुके हैं। तो अभी यहाँ पर बोला गया था न्यूयॉर्क टाइम्स के द्वारा कि अक्टूबर 2020 में जब कोरोना वाला साल चल रहा था तो मुंबई के अंदर एक पावर आउटेज देखने को मिला था, उसको एक साइबर अटैक बोला जाता था, चाइनीज़ का साइबर अटैक था, ठीक है। साइबर अटैक के बारे में कैसे क्वेश्चन आ सकता है, आपको कैसे प्रिपेयर करना है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। सबसे पहले ये साइबर सिक्योरिटी क्या है। साइबर सिक्योरिटी का मतलब है एक तरीके से प्रोटेक्ट करना साइबर अटैक को। साइबर अटैक में क्या होता है कि आपका कंप्यूटर वगैरह से जो हैकर्स होते हैं बड़े बड़े, वो हैक कर लेते हैं, आपकी इन्फॉर्मेशंस को ले लेते हैं, ठीक है। इन्फॉर्मेशन को डैमेज कर दिया जाता है, इन्फॉर्मेशन का गलत तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है, जासूसी की जा सकती है, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर ये साइबर अटैक को हम लोग बोलते हैं, इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं साइबर अटैक। नाउ यहाँ पर इस तरह की प्रॉब्लम्स हम लोग को देखने को मिलती हैं, लेकिन आज के टाइम पर हमें ज़रूरत यह है कि हम लोग जल्द से जल्द स्टेप उठाएं, क्योंकि यूएस जो है, यूएस यूनाइटेड स्टेट्स एक ऐसी कंट्री है, one of the main main country है जो कि आप कह सकते हो इसके खिलाफ काफ़ी काम कर चुकी है, डेवलप हो चुकी है और इनकी जो आप कह सकते हो साइबर अटैक के खिलाफ ये काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करते हैं। और जो है यूएस के बाद China, Russia, Israel, United Kingdom, ठीक है, ये सब मिलकर ये कंट्रीज़ के अंदर अगर हम देखें तो अच्छी तरीके से इन्होंने साइबर वॉरफेयर कैपेबिलिटीज़ को डेवलप कर लिया, यानी कि ये लोग अच्छी तरीके से इन साइबर अटैक से आराम से लड़ सकते हैं। ओके, लेकिन अभी यहाँ पर इंडिया को भी ज़रूरत है, इंडिया को यहाँ पर नीड है कि ये जल्दी से जल्द हम लोग भी डेवलप कर पाएँ। देखो यहाँ पे आपसे पूछा जा सकता है साइबर अटैक के बारे में पूरा का पूरा आंसर राइटिंग लिखने को आ सकती है, तो आपको ध्यान रखना है साइबर अटैक क्या है। मैंने आपको बताया हम लोगों को क्यों ज़रूरत है कि हम लोग साइबर अटैक को सबसे पहले ख़त्म करें, क्योंकि बाकी सारी कंट्रीज़ आप देखोगे जो डेवलप्ड नेशन है उन्होंने पूरी तरह से उनके पास आप कह सकते हो आज के टाइम पर इक्विपमेंट्स है कि वो आराम से साइबर अटैक को टैकल कर सकते हैं। उसके बाद जैसे कोविड नाइन्टीन आया, कोविड नाइन्टीन के बाद से जो चीज़ें हैं वो लगातार डिजिटलाइज हो चुकी हैं, डिजिटल वे में ज़्यादा सारी चीज़ें पहुंच चुकी हैं, तो साइबर अटैक का खतरा भी ऑब्वियस सी बात है बढ़ चुका है, क्योंकि डिजिटलाइज वे में ही साइबर अटैक भी होता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स देखने को मिल जाती हैं। तो इसके थ्रू भी यहाँ पे एक ज़रूरत सबसे बड़ी ये भी बन गई, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से चीज़ें डिजिटलाइज हो गई, तो हम लोगों को अपना स्टेप उठाना पड़ेगा इस साइबर अटैक से टैकल करने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको दो तीन एग्जाम्पल दे दो, हाल ही में जो भी साइबर अटैक हुए हैं, ठीक है, क्या क्या साइबर अटैक हुए हैं आप लोग को यहाँ पर देखना पड़ेगा। सबसे पहले आप देख पाओगे चाइनीज़ ग्रुप के द्वारा, चाइनीज़ के अंदर एक ग्रुप है रेड इको नाम का, तो रेड इको नाम का ग्रुप है, इन्होंने एक मालवेयर सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करके एक अटैक किया था इंडिया के पावर सेक्टर के ऊपर, यानी कि महाराष्ट्र के अंदर एक पावर पावर आउटेज देखने को मिला था। उसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें तो इंडिया के अंदर ही नहीं, इन्होंने बहुत सारे अटैक किए हैं अलग अलग जगह पर। चाइनीज़ का हैकर ग्रुप है एक स्टोन पांडा नाम है इनका, ठीक है, इन्होंने यहाँ पे भारत बायोटेक और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के ऊपर यहाँ पे साइबर अटैक किया था, इन्फॉर्मेशन निकालने की कोशिश करी थी। उसके बाद सोलर विंड हैक है, ठीक है, इन्होंने आप कह सकते हो यूएसए के अंदर ये अटैक किया था। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स जो है अगर हम देखें तो चाइनीज़ की साइड से ज़्यादा क्रिएट होती हैं, चाइना ज़्यादातर साइबर अटैक करता हुआ नज़र आता है। नाउ गवर्नमेंट के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमारे पास इतना डेटा है, हम लोग पूरी तरह से डिजिटलाइज हो रहे हैं, ठीक है, तो हम लोग को ज़रूरत है गवर्नमेंट के हिसाब से हमारा मिलिट्री स्ट्रेटेजिक एसेट्स वगैरह इन सब की इन्फॉर्मेशन वगैरह लोग निकाल सकते हैं। तो हमें ज़रूरत है कि हम लोग क्या करें, अपने इस सिस्टम को थोड़ा सा इंप्रूव करें और हम लोग साइबर अटैक के खिलाफ ज़्यादा बेटर तरीके से काम करें। ओके, नाउ अगर हम इंडिविजुअल्स की बात करें, यानी आप हो गए, मैं हो गया, तो हमारे लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि हमारे वीडियोस, फ़ोटोज़, पर्सनल इन्फॉर्मेशन लगातार सोशल नेटवर्किंग पर आप कह सकते हो शेयर की जाती है और हम लोग शेयर कर लेते हैं। हम इतने सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स चला रहे हैं, तो यहाँ पर तब भी हमारे लिए सीरियस एक लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है। तो उसकी वजह से भी इंपॉर्टेंट ये है कि हम लोगों को साइबर अटैक के खिलाफ स्टेप उठाना चाहिए। बिजनेस के लिए बात करें तो ऑब्वियसली बात है, बिजनेस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लॉट ऑफ डेटा इन्फॉर्मेशन देखने को मिलता है उनके सिस्टम में। एक साइबर अटैक की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं, बहुत सारी एम्प्लॉयज़ की जॉब जा सकती हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं, कंपनी ठप हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी ज़रूरतें हम लोग स्टेप उठा सकें। नाउ अगर हम लोग अब यहाँ पर इतना आपने आंसर लिखा, ठीक है, बेटर हो गया, काफ़ी अच्छा हो गया। अब उसके बाद आपको यहाँ पे गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स लिख देना है, सरकार ने क्या क्या स्टेप्स उठाए हैं साइबर अटैक को लेकर। सबसे पहले आप लिख देना साइबर सुरक्षित भारत इनिशिएटिव, यहाँ पर एक स्टेप है। दूसरा साइबर स्वच्छता केंद्र है। तीसरा online cyber crime reporting portal है। Indian cyber crime coordination centre है हमारे पास। National critical information infrastructure protection centre, इसमें से आप दो तीन भी लिख दोगे तो भी काफ़ी बेटर है, ठीक है। लास्ट सेकंड लास्ट है हमारा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 और लास्ट है नेशनल साइबर पॉलिसी 2013। इनके थ्रू हम लोग साइबर अटैक को, को, uh, कोशिश करते हैं कि रोक सकें, ठीक है। अब देखोगे अब यहाँ पे क्या है, आपने पूरा इशू पढ़ लिया, देखो होगा क्या, यही पूछा जाएगा। क्वेश्चन आया अगर साइबर सिक्योरिटी या साइबर अटैक को लेकर, तो आपको क्या करना है, आप क्वेश्चन आएगा वही पूछा जाएगा, क्या बेनिफिट्स हैं, क्या इसके अब बेनिफिट्स तो कुछ होंगे नहीं साइबर अटैक के फिलहाल। यहाँ पर क्या इसके आप कह सकते हो कि कॉजेज़ हैं, क्या इसके हार्म्स हैं, गवर्नमेंट ने कोई इनिशिएटिव लिया है या नहीं लिया है, तो इस तरीके से यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आपको क्या करना है, हर एक पर्टिकुलर इशू के बारे में अपनी आंसर राइटिंग फ्रेम करके रखनी है, जो कि मैं आज के टाइम पर कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको फ्रेम करके दे पाऊँ। जैसे कि मॉइस्ट अटैक के ऊपर हम लोगों ने पूरा आंसर राइटिंग फ्रेम कर लिया है, ठीक है। अब वो कोई भी क्वेश्चन आएगा हम ईजिली सॉल्व कर पाएंगे, कोई भी क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद हमने साइबर सिक्योरिटी, साइबर अटैक के ऊपर पूरा आंसर राइटिंग फ्रेम कर लिया है। उसके साथ इंडिया पाकिस्तान का ट्रेड के ऊपर हमने पूरा आंसर राइटिंग फ्रेम कर लिया है। तो इस तरीके से डेली बेसिस में क्वेश्चन करूँगा, कोशिश करूँगा कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए यहाँ पे जो इश्यूज़ हैं उसके लिए नोट्स तैयार कर पाऊँ। ओके, नाउ ये थे कुछ आर्टिकल, और यहाँ पर जो है टाइम काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, थर्टी सिक्स मिनट्स हो चुके हैं ऑलरेडी। तो हम लोग क्या करेंगे, एक आर्टिकल और है, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये वाला हम आर्टिकल बाद में डिस्कस करने वाले हैं। तो देखो मैंने इसको हाईलाइट भी नहीं किया है, हालांकि यहाँ पे जो पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट है, ये क्लाइमेट चेंज को लेकर बातचीत करी गई है, इसको मैं आपको कल पढ़ा दूंगा। ओके, डोंट वरी, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी टाइम बहुत हो चुका है, फिर वीडियो 45 मिनट से प्लस की हो जाएगी तो अच्छा नहीं लगता यार, मुझे खुद सही नहीं लगता, क्योंकि मैं खुद ऑलरेडी पसंद नहीं करता पैंतीस मिनट से ऊपर की वीडियो को, ठीक है। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। ये आर्टिकल्स की टेंशन बिल्कुल मत लेना, क्योंकि जितने भी आर्टिकल्स रह जाते हैं मैं उनको कवर कर देता हूँ, तो ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये कवर करे जाएंगे। तो यहाँ पे इसको हम लोग डिस्कस कर लेंगे और ऊपर वाला जो आर्टिकल है इसके बारे में एक छोटा सा ओवरव्यू ले लेंगे। ओके, सो डोंट वरी, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.